uttar pradesh में शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए योगी सरकार द्वारा विभिन्न कदम उठाए जा रहे हैं। सरकार द्वारा प्रदेश शिक्षा प्रणाली को नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से स्मार्ट बनाने पर जोर दिया जा रहा है। वहीं प्रदेश में उच्च शिक्षा को आधुनिक व रोजगार परक बनाने के लिए भी युद्ध स्तर पर काम किया जा रहा है। परिणाम स्वरूप योगी सरकार उच्च शिक्षा नीति लाने के लिए काम कर रही है और इसके लिए योगी सरकार निजी निवेशकों को आकर्षित करने के लिए तमाम सुविधाएं भी प्रदान कर रही है, जिससे शिक्षा में पिछड़े क्षेत्रों के साथ ही हर जिले में उच्च शिक्षण संस्थान खुलेंगे और विद्यार्थियों को रोजगार के विकल्प भी बढ़ेंगे।
uttar pradesh के स्कूलों और मदरसों में बच्चों को स्वावलंबी बनाया जा रहा है। छात्रों को स्वावलंबी बनाने के लिए उन्हें तमाम तरह की ट्रेनिंग दी जा रही है, जिससे वो जब पढ़कर निकलें तो कम से कम अपने पैरों पर खड़े हो सकें और दुनिया की जानकारी रखें, दुनिया में क्या हो रहा है वो सीख सकें। यही वजह है कि अब स्कूलों और मदरसों में बच्चों को कंप्यूटर की शिक्षा दी जा रही है, उन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बताया जा रहा है, उन्हें रोबोटिक्स के बारे में बताया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि मदरसों में भी इस तरीके की शिक्षा की व्यवस्था की गई है।
यूपी के सरकारी स्कूलों की पढ़ाई का स्टाइल कॉन्वेंट स्कूलों की तरह स्मार्ट किया जा रहा है और इसी तर्ज पर प्रदेश के बच्चों को स्मार्ट शिक्षा देने के लिए योगी सरकार लगातार काम कर रही है।
यहाँ पर बच्चों को सभी तरह के विषय की शिक्षा दी जा रही है, हिंदी, अंग्रेजी, अरबी, उर्दू, फारसी और इसके साथ साथ कंप्यूटर की शिक्षा भी पूर्ण रूप से बच्चों को दी जा रही है, सॉफ्टवेयर इनपुट आउटपुट के बारे में। और अभी एक नया विषय जो दिया गया है इंटेलिजेंस के ए आई के बारे में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में भी बच्चों को शिक्षा दी गई कि आने वाले भविष्य में हमको एक ऐसी मशीन बनानी है जिस मशीन के द्वारा जैसे हम जैसे एक इंसान काम कर रहा है उसी के आधार पर एक मशीन को कार्य करना है।
प्रदेश के बारह हजार से ज्यादा स्कूलों में स्मार्ट क्लास शुरू हो गई है और तीस हजार स्कूलों को स्मार्ट बनाया जा रहा है। इसके अलावा सत्तासी राजकीय महाविद्यालयों में स्मार्ट क्लासेस की व्यवस्था की गई है। वहीं असेवित क्षेत्रों में उनचालीस नवीन हाई स्कूल और चौदह नवीन इंटर कॉलेज का निर्माण किया गया है।
वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ हम लोग उत्तम शिक्षा देने जा रहे हैं और ये सरकार पूरा खर्चा उन बच्चों को लेगी, लॉजिंग फूडिंग की सारी सुविधा उन बच्चों के लिए वहीं पर उपलब्ध करवाएगी। हमने तो किसी की जाति नहीं देखी, किसी का मजहब नहीं देखा। हमारी आने वाली पीढ़ी है, उसके भविष्य को अच्छा बनाना हमारा दायित्व है। अपनी जिम्मेदारी से हम भाग नहीं सकते हैं।
और हमारी सरकार इसको कर रही है। इसको हर विकास खंड स्तर पर, हर न्याय पंचायत स्तर पर आगे बढ़ाने का कार्य हो रहा है।
yogi adityanath के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में प्राइमरी से लेकर माध्यमिक तक की कक्षाओं को स्मार्ट क्लासरूम में कन्वर्ट किया जा रहा है और इसके साथ ही टीचरों को लैपटॉप भी दिए जा रहे हैं। वहीं पाठ्यक्रम में तकनीकी शिक्षा को भी इसमें जोड़ा जा रहा है। इसके अलावा उच्च शिक्षा नीति में युवाओं को औद्योगिक जरूरतों के मुताबिक दक्ष करने पर भी योगी सरकार ध्यान दे रही है, जिससे प्रशिक्षित युवाओं को आसानी से रोजगार मिल सके और वो अपना उद्यम भी शुरू कर सके।
इतना कॉन्फिडेंस हो गया है कि जो आगे अगर हम लोग कुछ करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ की टीचर्स और यहाँ के सर बहुत ही अच्छे से हम लोग को कवर कर रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, तो उसके हिसाब से हम लोग सकते हैं, हम लोग आगे कुछ कर सकते हैं, अपनी लाइफ में आगे कुछ बढ़ सकते हैं।
जी यहाँ सारी शिक्षाएँ मिल रही हैं, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू उर्दू भी पढ़ाई जाती है, दीनियात वगैरह भी पढ़ाई जाती है। अच्छी अच्छी शिक्षा मिल रही है जी।
जी, हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि हम पढ़ाई के साथ साथ कंप्यूटर भी सीख सकते हैं और आगे चल कर ये हमारे लिए काम भी आएगा और इससे हम रोज़गार भी बेरोज़गार नहीं रहेंगे, इससे हमें रोज़गार भी मिल सकता है।
शिक्षा के प्रति योगी सरकार की पहल का ही ये नतीजा है जो आज प्रदेश के सभी छात्र अपने भविष्य को लेकर निश्चिंत हैं और आधुनिक शिक्षा प्रणाली से जुड़कर आज वो अपने सपनों को ऊंची उड़ान दे पा रहे हैं।
शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार लगातार काम कर रही है। स्कूलों का आधुनिकीकरण किया जा रहा है तो वहीं मदरसों को भी मॉडर्नाइज किया जा रहा है। मदरसों में पहले जहां केवल दीनी तालीम दी जाती थी, वहां दुनियावी तालीम के साथ साथ अब तकनीकी शिक्षा भी दी जा रही है। इतना ही नहीं, मदरसों के छात्रों को अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स की जानकारी भी दी जा रही है, जिससे वह जब पढ़कर निकलें तो आत्मनिर्भर बन सकें।